आपका अपने चैनल SSC ASPIRANT SAWAN में। इस वीडियो में SSC GD 2023 के प्रीवियस एग्जाम के जो टोटल छिहत्तर शिफ्ट एग्जाम हुआ था उन सभी के जो है हिंदी के प्रैक्टिस सेट चालू करने में आप लोगों के लिए डेली जो है दो सेट हिंदी का प्रैक्टिस सेट जो प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है वो भी मॉक फॉर्म में कराने वाले, जिससे आप लोगों के लिए तैयारी भी बहुत मजबूत हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के। जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जिससे आपको इस चैनल पर रीजनिंग के साथ साथ हिंदी और जीएस का भी वीडियो लगातार मिलता जाए। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ बोला गया है निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द है जो कहा ना जा सके। इसका सार्थक शब्द क्या होगा? अकथ्य होगा। जो कहा ना जा सके वो अकथ्य हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित वाक्य के किस खंड में अशुद्धि दिया गया है। क्वेश्चन जो है गौतम बुद्ध ने पाली भाषा में उपदेश दिया। यहाँ पर पढ़ने में आपको लग जाएगा गौतम बुद्ध ने पाली भाषा में उपदेश दिए, यहाँ पर ये दिया जो गलत दिया गया, यानी कि तीसरा ऑप्शन जो है ये गलत दिया गया है। निम्नलिखित वाक्य के किस खंड में त्रुटि है? जीवन और साहित्य का घोर संबंध है। यहाँ पर कौन सा गलत दिया गया है? ऑप्शन देखिए घोर, जीवन, साहित्य संबंध। यहाँ पर जो है जीवन और साहित्य का यहाँ पर घोर के जगह पर घनिष्ठ होता तब सही हो जाता, यानी कि पहला ऑप्शन जो है ये गलत दिया गया, यहाँ पर घनिष्ठ संबंध होगा। चार नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस वाक्य में उत्कंठा के सही पर्यायवाची के शब्द का प्रयोग हुआ है? यहाँ पर उसका पर्यायवाची जो हो जाएगा फर्स्ट नंबर करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि नव्या में अब कोई लालसा शेष नहीं है, इसका पर्यायवाची जो है यही करेक्ट बैठेगा। पाँच नंबर क्वेश्चन देखिए, टिप्पस भिराना मुहावरे का अर्थ होगा। टिप्पस भिराना का अर्थ होता है सिफारिश करवाना। टिप्पस भिराना का अर्थ जो होता है सिफारिश करवाना। छः नंबर क्वेश्चन देखिए, दिए गए शब्द में उचित शब्द से वाक्य को पूर्ण करें। वैद्य जी डैश देखकर इलाज करते हैं। वैद्य जी क्या देखकर इलाज करते हैं? ऑप्शन देखिए, यहाँ पर ये नारी दिया गया, यहाँ पर नीर दिया गया, यहाँ पर नीर दिया गया और यहाँ पर नारी दिया गया। वैद्य जी जो है नारी देखकर इलाज करते हैं, यानी कि छः का तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। सात नंबर क्वेश्चन देखें, शरीर का कोई भाग वाक्यांश के लिए उचित शब्द बताइए। यानी शरीर का कोई भाग के वाक्यांश के लिए उचित शब्द क्या होगा? अवयव होगा, यानी कि कोई भाग शरीर का भाग के लिए अवयव करेक्ट बैठेगा। आठ नंबर क्वेश्चन देखिए, पेड़ बढ़ता गया, इस वाक्य में प्रयुक्त संयुक्त क्रिया का नाम बताइए। पेड़ बढ़ता गया में हमें बताना है कौन सा क्रिया जो हो रहा है। इसमें जो है नित्याबोधक संयुक्त क्रिया हो रहा है। पेड़ बढ़ता गया, देखिए पेड़ बढ़ता यानी कि लगातार काम होते जा रहा है, यानी कि इसमें जो है नियत हो रहा है और संयुक्त क्रिया भी चल रहा है, यानी कि नित्य बोधक संयुक्त क्रिया होगा। नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, करण खाने बीच मिठाई लाया, उपरोक्त वाक्य में कारक संबंधित त्रुटि पहचाने।
यानी कि इसमें सही बताना है इसे कौन सा सही होगा, यानी कि करण खाने बीच मिठाई लाया, इसका हमें शुद्ध रूप बताना है। यानी कि ऑप्शन देख लेते हैं, करण खाने के लिए मिठाई लाया, उस दूसरा देखिए करण खाने की मिठाई लाया, ये तो गलत हो जाएगा। दूसरा देखिए करण खाने बाद मिठाई लाया, ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें अशुद्ध रूप दिख रहा है। करण खाने के खाने साथ मिठाई लाया, ये भी गलत है क्योंकि देखिए सबसे पहला ही करेक्ट होगा क्योंकि करण खाने के लिए मिठाई लाया, यही जो है पूरी तरह से करेक्ट है। सुनैना खाना खा रही है, उपरोक्त वाक्य का भाववाच्य में हमें रूपांतरण करना है, यानी कि इसमें बताना है भाववाच्य कौन सा होगा। और फर्स्ट ऑप्शन देखें, सुनैना खाना नहीं खा रही है। उसके बाद देखें सुनैना खाना खा रही थी, सुनैना से खाना नहीं खाया जाता। उसके बाद फोर्थ जो है सुनैना खाना खा रही होगी, यानी कि इसमें हमें बताना है भाववाच्य में रूपांतरण होगा, यानी कि तीसरा बिल्कुल करेक्ट हो जाए क्योंकि सुनैना से खाना खा, नहीं खाया जाता, यानी पूरा भाववाच्य जो है इसमें तीसरे ऑप्शन में पूरी तरह दिख रहा है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखें, सरस्वती के पर्यायवाची शब्द से वाक्य की पूर्ति कीजिए। प्रातःकाल डैश को स्रोत पढ़िए, प्रातःकाल डैश का स्रोत पढ़िए, यहाँ पर जो है कौन सा ऑप्शन होगा, यानी कि इसमें सिंपल बात है, प्रातः काल में जो है शारदा का स्रोत पढ़िए, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा क्योंकि सरस्वती का जो पर्यायवाची शारदा होता है जो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, वाक्य में रेखांकित अंश के लिए उचित मुहावरा दिए गए विकल्पों में से चुनिए। तुम किसी काम के हो, यानी कि यहाँ पर थोड़ा जो है मिस्टेक हो गया है, तुम किस काम के हो, इसका जो है मुहावरा बताना है, किस मर्ज की दवा हो जाएगा, यानी कि तुम किस काम के हो यानी कि किस मर्ज की दवा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह व्यक्ति जो विद्यार्थियों को पढ़ाने का कार्य करता है वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द क्या होगा, यानी कि जो व्यक्ति विद्यार्थियों को पढ़ाता है उसे क्या कहा जाता है, शिक्षक कहा, यानी कि फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। लड़कियों का समूह, रेखांकित पद समूह के बदले उपयुक्त शब्द का प्रयोग कीजिए, यानी कि लड़कियों के समूह को क्या कहा जाएगा, टुकड़ा कहा जाएगा, बिल्कुल गलत। रेवर कहा जाएगा, ये भी गलत। ढेर कहा जाएगा, ये भी तो कोई वस्तु का होता है। गट्ठर कहा जाएगा, यानी कि फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। इस वाक्य के रिक्त स्थान पर रेखांकित शब्द का उपयुक्त विलोम शब्द कौन सा होगा। भारत में कहीं अतिवृष्टि से बाढ़ आती है तो कहीं डैश से सूखा पड़ता है, यानी कि अतिवृष्टि का हमें विलोम शब्द बताना है, तो अतिवृष्टि का क्या हो जाएगा, अनावृष्टि जो है इसका विलोम हो जाएगा। उसके बाद एक गद्यांश का क्वेश्चन दिया गया है जो पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम इसका आंसर दे देंगे। देखिए यहाँ बोला गया है मैत्री भाव सकारात्मक तथा डैश वर्ग में गिना जाता है। मित्रता ऐसा उपहार है जो डैश को प्राप्त होता है। सच्चा मित्र वही होता है जिसके कारण हमें कभी भी डैश ना हो। जब भी हमारी ऐसी कोई आदत होती है जिससे दूसरे की परेशानी होती है तो ऐसी आदत डैश में ही भलाई है। मनुष्य तो डैश प्राणी। यहाँ पर सभी को बारी बारी से फिल करते हैं। सबसे पहला क्या था, यहाँ पर देखिए सबसे पहला जो दिया गया था, यहाँ पर सबसे पहला मैत्री भाव सकारात्मक तथा डैश वर्ग में गिना जाता है, यानी कि ऑप्शन कहाँ दिया गया, यानी कि मैत्री भाव जो है उच्च वर्ग में गिना जाता है, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और बोला गया उसके बाद जो है मित्रता ऐसा उपहार है जो डैश को प्राप्त होता है, यानी कि सत्रह नंबर का देखते हैं किसको प्राप्त होता है, भाग्यशाली को प्राप्त होता है। मित्रता ऐसा उपहार है जो भाग्यशाली को प्राप्त होता है। उसके बाद देखिए सच्चा मित्र वही होता है जिसके कारण हमें कभी भी डैश ना हो, क्या हो, पहले ऑप्शन देख लेते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन में जो है हमें क्या हो जाएगा, हमें क्या नहीं हो, यानी कि पश्चाताप ना हो, क्योंकि यहाँ पर बोला गया है सच्चा मित्र वही होता है जिसके कारण हमें कभी भी पश्चाताप न हो। जब भी हमारी ऐसी कोई आदत होती है जिससे दूसरे को परेशानी होती है तो ऐसी आदत को हम क्या करने में भलाई होता है, छोड़ने में ही भलाई होता है। उसके बाद देखिए मनुष्य तो डैश प्राणी है, क्या हो जाएगा, देखिए ऑप्शन नीचे दिया गया मनुष्य तो, यहाँ पर देखिए मनुष्य बीस नंबर का मनुष्य तो सामाजिक प्राणी, यानी कि ये पूरे बीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। चलिए एक और सेट का कंप्लीट करते हैं। दूसरा शिफ्ट का देखिए ये जो है दस जनवरी दो हज़ार तेईस का सेकेंड शिफ्ट का है। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, आज विद्यालय में शिक्षिका ने अंताक्षरी खेलने को कहा, वाक्य में अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। विद्यालय बिल्कुल करेक्ट है, शिक्षिका भी करेक्ट है, खेलने को कहा ये भी ठीक है। यहाँ पर अंताक्षरी जो है यही गलत दिया गया, यानी कि जो फोर्थ ऑप्शन है ये अशुद्ध वर्तनी दिया गया, यानी कि फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल गलत दिया गया है। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित वाक्य में अशुद्धि पहचाने, वह आया परंतु मैं नहीं गया, इसमें गलत कौन सा है? वह बिल्कुल ठीक है, गया भी ठीक है, आया भी ठीक है, यहाँ पर परंतु जो दिया गया ये गलत हो जाएगा, ये अशुद्ध दिया गया है। यहाँ पर देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन जो है, दोपहर उपयुक्त वाक्य में रिक्त स्थान का उपयुक्त विकल्प निम्नलिखित में से क्या होगा, यानी कि ऑप्शन के अनुसार होगा। दोपहर का क्या अर्थ होता है, फर्स्ट देखिए इसका अर्थ जो दो पहरों का कदाचार ये गलत हो जाएगा, दो पहरों का संग्राम ये भी गलत है, दो पहरों का संहार यानी कि दोपहर का अर्थ जो होता है दो पहरों का संहार, यानी कि यही करेक्ट होगा। फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, समुद्र की सीमा अनंत है, वाक्य में प्रयुक्त अनंत शब्द का विलोम शब्द बताइए। अनंत का विलोम शब्द क्या होता है, अनंत का अंत हो जाएगा, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। पाँच नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। जिसने चित्त किसी विषय में दिया या लगाया है उसका क्या अर्थ होगा, दत्तचित्त हो जाएगा। जिसने चित्त किसी विषय में दिया या लगाया हो दत्तचित्त हो जाएगा। इस जल में अनेक जीव है, रेखांकित शब्द के विलोम शब्द का चयन कीजिए, यानी कि जल का क्या हो जाएगा, विलोम बताना है, जल का जो है विलोम थल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दो घोड़ों पर सवार होना से तुम सफल नहीं हो रहोगे, इसका जो हमें बताना है अर्थ बताना है। दो घोड़ों पर सवार होना होने से तुम सफल नहीं रहोगे, उपयुक्त वाक्य में रेखांकित अंश के लिए कौन सा शब्द उपयुक्त होगा? सवारी नीति ये बिल्कुल गलत है, सफल नीति ये भी गलत होगा, तिरंगी नीति ये भी गलत है, दुरंगी नीति कहा जाता है। दो घोड़ों पर सवार होने का अर्थ दुरंगी नीति कहा जाता है।
रेखांकित शब्द समूह के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुने। मुसीबत का मारा हुआ किसी और स्थान पर जा बसा, इसमें जो हमें बताना है इसका क्या अर्थ होगा। यहाँ पर जो किसी और स्थान पर बस जाना, इसका यानी कि अन्यत्र हो जाएगा। नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, ऊंट के मुंह में जीरा मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? खाने में जीरा डालना बिल्कुल गलत, ऊंट को जीरा खिलाना ये भी गलत, मित्रता करना ये भी गलत, अधिक खाने वाले को कम देना में जो अर्थ होता है ऊंट के मुंह में जीरा होता है। जिसका खंडन न हो सके वाक्यांश केवल उचित शब्द बताइए, क्या हो जाएगा? जिसका खंडन न हो अखंडनीय हो जाएगा। आकलन शब्द के लिए इनमें से उपयुक्त पर्यायवाची शब्द कौन होगा? इसका जो पर्यायवाची हो जाएगा अगणनन हो जाएगा। कुछ लोग यहाँ पर गणना को टिक कर देंगे लेकिन ये गलत हो जाएगा, क्योंकि गणना जो है कुछ लोग जो है गणना को सही मान लेंगे लेकिन ये गलत हो जाएगा। हमें बताना आकलन यानी कि अनुमान से संबंधित है, यानी कि अनगणन हो जाएगा। गणना तो किसी आंकड़े का जो है पूर्ण रूप से गणना करने से संबंधित हो जाएगी, इस कारण दूसरा गलत हो जाएगा। हिमालय भारत का ताज रेखांकित शब्द के लिए उचित पर्यायवाची शब्द बताना है, यानी कि हिमालय का पर्यायवाची हमें बताना है। हिमालय का पर्यायवाची जो है गिरिराज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तेरह नंबर, निम्नलिखित में से अवयव से बना विशेषण शब्द नहीं है, इसमें से कौन जो है अवयव से बना नहीं है? यहाँ पर जो हो जाएगा ये अगला अवयव से बना है, पिछला भी बना है, बाहरी भी बना है, लेकिन कैसा जो है ये अवयव से नहीं बना है। मूल क्रिया, प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया का सही शब्द क्रम चुनिए, यहाँ पर बताना है। सबसे पहले बताना है मूल क्रिया, उसके बाद प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया, उसके बाद द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया, यानी कि इसमें जो करेक्ट बैठेगा यहाँ पर तीसरा नंबर होगा उठना, उठाना और उठवाना। ये जो है सभी रूप से मूल क्रिया, प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित मुहावरे के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द बताइए। नानी याद आना, इसका मुहावरे का अर्थ हमें बताना है। सिंपल क्वेश्चन है, मुसीबत देखकर घबरा जाना इसका अर्थ हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सोलह से हमें गद्यांश का बताना है पूरी तरह से, पहले इसको पढ़ लेते हैं उसके बाद अच्छे से बनाएंगे। सबसे पहले देखें, राष्ट्र के डैश विकास के लिए चरित्र निर्माण परम आवश्यक है। जिस प्रकार वर्तमान भौतिक निर्माण का कार्य अनेक योजनाओं के माध्यम से तीव्र गति के साथ संपन्न हो रहा है, वैसे ही वर्तमान की सभी सबसे बड़ी आवश्यकता यह है कि देशवासियों के चरित्र निर्माण के लिए भी प्रयत्न किया जाए। उत्तम चरित्रवान व्यक्ति ही डैश की सर्वोच्च संपदा है। जनतंत्र के लिए तो यह एक महान डैश योजना है। जन समाज में राष्ट्र, संस्कृति, डैश एवं परिवार के प्रति हमारा क्या कर्तव्य है, इसका पूर्ण रूप से बोध कराना एवं राष्ट्र में व्याप्त समग्र भ्रष्टाचार के प्रति निषेधात्मक वातावरण का निर्माण करना ही चरित्र निर्माण की प्रथम डैश है। यानी कि सभी हमको ऑप्शन के अनुसार बनाना पड़ेगा। सबसे पहले सोलह नंबर पर जाते हैं। सबसे पहला सोलह का देख लीजिए, हमें बताना है उधर सोलह में जो दिया गया था राष्ट्र के डैश विकास के लिए, यानी कि डैश विकास किया कि कौन सा विकास होगा, राष्ट्र के अधिक विकास बिल्कुल गलत, सभी विकास ये भी गलत, पूरे विकास ये भी गलत, राष्ट्र के सर्वांगीण विकास के लिए यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। उसके बाद दूसरा देखिए, उत्तम चरित्रवान व्यक्ति ही यहाँ पर डैश की सर्वोच्च संपदा है, यानी हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर जो हो जाएगा राष्ट्र की सर्वोच्च संपदा हो जाएगा। उसके बाद जनतंत्र के लिए तो यह कथन महान है, डैश योजना है, यानी कि जनतंत्र के लिए तो यह कथन महान है कि कल्याणकारी योजना जो, यानी कि तीसरा में जो करेक्ट होगा वह कल्याणकारी योजना हो जाएगा, यानी कि तीसरे नंबर पर। उसके बाद देखें जन समाज में राष्ट्र संस्कृति डैश एवं परिवार के प्रति हमारा एक कर्तव्य है, यानी कि इसका जो हो जाएगा फोर्थ नंबर में जन समाज में राष्ट्र संस्कृति समाज यहाँ पर हो जाएगा, समाज एवं परिवार के प्रति। उसको अगला देखते हैं जो पाँच नंबर में लास्ट बचा हुआ है, इसका पूर्ण रूप से बोध कराना एवं राष्ट्र में व्यापक समग्र भ्रष्टाचार के प्रति निषेधात्मक वातावरण का निर्माण करना ही चरित्र निर्माण का प्रथम सोपान हो जाएगा। जो ऑप्शन में दिया गया वही हम आपको बता रहे हैं। यहाँ पर पाँच नंबर पर जो है सोपान करेक्ट हो जाएगा। तो ये पूरे हिंदी के दो सेट के 40 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी प्रकार कंटेंट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको जीडी से रिलेटेड हिंदी के प्रैक्टिस सेट, साथ में रीजनिंग का सोल्यूशन और जीएस का क्वेश्चन लगातार मिलता जाए तो आपके लिए बेहतर होगा। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है या कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, जिसका आपको जो है रिप्लाई बहुत जल्द मिल जाएगा। तो कमेंट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।